97 फाउंडेशन कोर्ष के प्रसिख्य अधिकरियों के विदाई समार्गों में उपस्तित उत्राकांट के राज्चपाल लेप्टिन जेनराल गुर्मित सिंग जी मुख्य मंत्री आद्रिया स्री पुषकोर सिंग धामी जी लाल भादूर सास्त्री राष्ट्य प्रसाशन एकाडेमी के निर्धेशक श्री निवास आर कटी की थाला जी एकाडेमी के बिशेश निर्धेशक श्री मती राधी का रस्तगी जी एकाडेमी के संकाई सद्धस्य एवं 97 फाउंडेशन कर्ष के प्रसिख्यू अधिकारी गौन। सद्धिको मेरी प्यार भरा नमस्कार। भारत की सिविल सभाओं के सीर्ष प्रसाशन प्रसिख्यों संस्थान। लाल भादूर सास्त्री राष्ट्य प्रसाशन एकाडेमी में आप सभी युआ अधिकारियों से मिलना और आपको समधित करना मेरे लिए एक सुख़द अनुभव है। एकाडेमी में अपना प्रसिख्यों सोफडता पुर्वक पुरा करने के लिए आप सभी प्रसिख्यों अधिकारियों को बधाई और सुबकामनाई। मैं यहां प्रसिख्यों के लिए रोयाल बुटान सिविल सर्विशेश के वधिकारियों का भी हार दिक बधाई देती हूँ। लालबादुर सास्त्री राष्ट्य प्रसासन अकाडमी के सभी बरतमान और पूर्बो अधिकरियों की भी में प्रसंशा करती हूं जिन्होंने बड़े ही लोगन और मेहनत से हमारे देश के चुने हुए ब्रिलियंट माइट्स को एवल सिविल सार्वेंट के रूप में ढाला है आज इस सभागार में आने से पहले मुझे यहां पर एक नाया होस्टल ब्लोग और मेस अरेना पोलो फिल्ड और अन्यों कोई सुभिधाओं का उद्गाटन करने का अफसर मिला मुझे विश्वा से कि इन नई सुभिधाओं से प्रसिख्यों अधिकरियों को और अधिक सोहलियत होगी यह बहुत ही खुशी की बात है कि आज से पुर्बतमाला हिमालयान एंड नोर्थिस आउड़र लर्निंग एरिना का निर्मान कारियों सुरू हो रहा है जो सीविल सार्वेंट्स और प्रसिख्यों के लिए हिमालोय और भारत के पुर्बतर छेत्र के बारे में एक ज्यान कोस का काम करेगी प्रियो प्रिसिख्यों और इकारिगान आज जो मैं आपको सम्बदीत कर रही हूं तो मेरे स्मूर्ती में सरदार बल्लवाई पटल के सब्ध गुंज रहा है एप्रियल 1947 में सरदार पटल आयस के प्रसिख्यों बेच से मिल रहे थे देश अभी आजार नहीं हुआ है लेकिन इस बेच का भार्यती करण हो चुका था उस बक्त उन्होंने कहा था एन आई कॉट वी मस्ट एक्सपेक्ट एंड वी हेव एन राइट तो एक्सपेक्ट दा बेच आउट अउट अब्री सिविल सर्वेंट इन वाटी वार पोजिशन और रेस्पन्सेबलिटी ही और सी में भी अनकॉट आज हम गोर्ष से कह सकते हैं कि सिविल सार्विसेज के लोग इन उपिक्ख्याओं पर खर्ये उतरे हैं आप लोग मेधावी भी हैं और मेहनेती भी आप सब किसी भी आकर्शन को केरियार में जा सकते थे पर अपने सिविल सार्विसेज के माज़्दम से देश सेवा का आप लोग मारेगी स्चूना आप देश के भिन्न भिन्नो प्रांतों से आए हैं आज आप से मिलकर मुझे भारत की विविदता में एकता का प्रतक्ष उनुभव हो रहा है आपके फाउंडेशन कोस का मुल मंत्र है मैं नहीं हाम मुझे पूरा विश्वा से कि आप सामुहिक भावना से देश को आगे बढ़ाने की जमिदरी निभाएंगे आप में से कई ओधिकारी आने वाले दस पंद्र बर्स तो देश के एक बड़े भाग का प्रसाशन चलाएंगे आम जन्ता से जुड़े रहेंगे आपके सपनों का भारत केशा हो इसको आप मूर्त रूप दे सकते हैं बिभीनों सर्विस के आप सभी चार सो पच्पन प्रसिख्यूं अधिकरियों ने इस एकाडेमी का मोटो दिखा ही है उखेग होगा सिलंग परम भुजणं और था करेक्टर इस दा हायस्ट भाच्चू आपके प्रसिख्यूं की पध्धती कर्मयों के सिधान्तों पर आधारी थे जिसमें करेक्टर की बड़ी महत्ता है हामारे पूर्योवर्ति राष्टपती प्रणम मुखर्जी ने प्रसिख्यूं अधिकरियों को संबधित कार्ते हुए संबिधान के प्रती सन्मान और निष्टा का भाब रखने को कहा था मैं भी इस बात को दोहराना चाहती हूँ आपको समाज के बंचित वर्ग के लोगों के लिए संबिधाना सिल रखिनी होगी अनोनिमेटी, आविलीटी और अस्टेरिटी ही एक सिविल सार्वेंट्स का आभू सुन है इही गुण आपको पूरी सेवा अवधी में आत्मबल देंगे आप अपने प्रसिक्षण के दोरान जिन मुल्लों से अबगत हुए है ये मुल्लों सिर्फ सेधान्तिक दाइरे तोखी सिमित नहीं देहनी जाहिए देश की जनता के लिए काम कर्टे समय आपके सामने अनेक चुनतियां और कठेनाई आपके सामने आएगे उन परिस्तितियों में आपको इन मुल्लों का अनुसरन करते हुए पुरे आत्मविश्वास के साथ काम करना होगा भारत को उन्नोति और विकास के पतपर अग्रसर करना देश बासियों के उत्थान का मार्ग प्रस्थ करना आप सबकी संबी धानिक जीमिदारी भी है और नोयतिक अंतरदाइत्यों भी है समाज के हीत का कोई भी कार्जियों सभी कुसलता पुर्वक संपन्न हो सकता है जो सभी भागीदरों का साथ लेकार चला जाए समाज के सभी बर्गों और समुधाय की भागीदरी से किया गया कार्ज प्रत्यक दुरुस्थी कर से उत्रुस्थ होता है इसलिए मेरा ये मनना है कि जो आप समाज के उपेखीत और बंचित बर्गों के ध्यान में रखते हुए आपने निन्नों लेंगे तो आप अपने लख्यों को प्राप करने में अवस्यों सफल होंगे मुझे बताया गया है कि आप लोगों ने आपने प्रसिख्यों के दोरान आप मुझे आते हुए बता रहे थे आज की आजादी के अंतज्दोई तोख अभियान के तोहेत पूरे देश में पचस्तर गाउंस में आप समोई भिताए साथ ही आपने उन गाउंस में अम्रुत फरवर का भी निर्मान किया है ये सभी गाउं एसे सतंत्रता सिनानियों के गाउं है जिन्होंने किसी नाम और ख्याती की इच्छा किये बिना देश की आजादी के लिए लड़ाई लड़ी थे आपको उन मुहान आत्माओं से प्रिवणा लेते हुए एक आम आदमी बन कर देश की सेवा करनी है अपने गाउं में प्रबास के दोरान सरकरी जो जनाओ के क्रियान नयन के प्रक्या को नजदिक से देखा वहां के लोगों की बुनियादी चरूरों तो उनकी समझाओं उनकी आशाओं और काख्याओं को जानने समझने का मौका भी आप सुब को मिला मुझे विश्वा से कि आप इस ब्यापोक और नुभव को कियेवल प्रसिख्यों तो की सिमित नहीं रखेंगे वालकि सरकारी जो जनाओ का अलग्य प्रत्यक जरूरत मंद पे तिक तो पहुंचे एस उनिश्चित करने का दाईतों आप सोदेब निभाएंगे आज जनता जागरूखे और गुड गोबनास समय की मांग है गुड गोबनास का अभाव हमारी ओनेक्स समाजीक और आर्थिक समस्चाओं की जड़ लोगों की समस्चाओं को समझने के लिए आम लोगों से जुड़ना जोरूरी है लोगों से जुड़ने से के लिए आपको बिनम्रों बनना होगा सोभी आप उनेक्स उनके साथ संबात स्तापित कर सकेंगे उनकी जरूरतों को समझ सकेंगे और उनकी भलाई के लिए काम कर सकेंगे मुझे ये दिकार हर्शित हो रही है कि प्रसिक्यो अधिकरियों की इस बेश में 133 बेटिया है हमारे देश के सर्बंगिन विगास के लिए मोहिलाव और पुरुसों दोनों का यगदान महत्तो पुरुन है इसलिए मैं आप सुब से विशेश कर बेटियां से उपिल करूँगी कि आप अपनी सेवा के दोरान जहां भी रहें लड़कियों को आगे बढ़ने के लिए प्रोसाहित करते रहें जोग हमारे बेटियां विभिन्न चेत्रों में आगे आएंगे तो हमारा देश और समाज सोशक परेंगा प्रियोश्प्रोसिक्ठ्यों अधिकरीगों मैं आज आज आपसे बर्तमान समय के एक जलन्त मुद्देपर बात करना चाहूंगी आप सोब जानते हैं कि पूरी दुनिया गलोबाल वर्मिंग और क्लाइमेंट चेंज की समस्षाओं से जूज रही इस समस्षा के समाधान के लिए तदकाल प्रभावी कदम उठाने की जरूरत है आप सोब से मेरी अपिल है कि भारस और कर परियाबणों सुरक्षा से जूड़ी जो भी कदम उठा रही है उसके पूरी तरह से लागू करें जिससे हमारे आने वाले कल सुरक्षित हो सके मुझे विश्व से कि जहां प्रसिखन के दोरान आप लोगों ने अकाडेमी गीत की भावनाओं को पूरी तरह से आत्मों साथ कर लिया होगा और ये गीत आपके लिए निरंत और प्रणा का सर्थ बना रहेगा मेरा मनना है कि आप रहो धर्मों में धीर रहो कर्मों में बीर रखो उन्नचिर जोरोना की भावना के साथ भावना के साथ मोशुरी बालों कोरिमो जोईगी के रूप में देश को प्रगोति के पदपर आगे ले जाने के लिए पूरी तरह से तेयार और समर्थ थे आपकी इस जत्रा में मेरी सुब्खमनाई आप सभी के साथ है प्रियो प्रसिक क्यो अधिकरीगण आप आजादी के अमरुदकाल में सिविल सर्विसेस में प्रवेस कर रहे हैं आगले 25 बर्स में आप लोग देश के सर्वांगिन विकास के लिए निती निर्मान और उसे लाग करने के महत्त पुर्ण भूमी का निवाएंगे आज मैंने इस एकाडेमी में वाकुय अफ सर्विस का उधगाटन किया जहां प्रत्यक वर्स प्रसिक्ष्यो अधिकारियों द्वारा निर्धारित किये गे उनके राष्ट निर्मान के लख्षों को टाइम केप्सूल में राथा जाएगा मुझे बताया गया है कि इन टाइम केप्सूल को वर्स दोहाजार सक्चालिस में में उन ओधिकरियों द्वारा सोयोंग खला जाएगा जिन्होंने अपने राष्ट निर्मान लख्षों को केप्सूल में राथा है मुझे विश्वास है कि आप लोगों ने इस टाइम केप्सूल में हमारे देश को इसके आजादी के सोताप्ति बर्स तक आधुनिक आत्म निर्वर और सोचक त्राष्ट बनाने का लख्ष राथा ही होगा मेरा विश्वास और मेरी आपसे आपिल है कि आप सोयोंग निर्धारित कियेगे आपने लख्षों को सदा याद राखे और उनको पूरा करने में निश्ट्य पुर्वग जुड़े रहे हैं ताकि जो आप बर्स टू फोटी सेवन में टाइम केप्सुल को खोले तो आपको अपने लख्षों को पूरा करने का गर्व हो और संतुष भी आज मुझे पता ने मेरे आने से आप कितने खुस हो लेकिन में ज्यादा खुस हो कि में यहाँ आने से ज्यादा प्रभाबीत हूँ ज्यादा संतुष नूँ ज्यादा खुस हूँ मौसुरी के नाम हम सुने थे कभी आये नहीं थे क्यूंकि यहां देश के बनाने वाला इंजिनेरिंग को यहां प्रसिक्षन दिया जाता है मुझे इंजिनेरिंग इंजिनेर आपको इसलिए कहते हूँ आप चीप इंजिनेर भी है एक्जिक्यूटिव इंजिनियोरी भी है क्योंकि आप देश को बनाते हैं सबसक्त करते हैं मैं खुश हूँ कि आप गाउं गाउं गई गाउं के लोगों के खुबिया उनके गमिया क्या है और उनके आंदर जो भवना है उनके साथ आप बात जीद किये आप मैं सुझ किये गाउं के परिवस गाउं के परियावरण गाउं के लोग कितने मासुम देश के प्रती समाज के प्रती कितने समर्पित आपने अनुवब किये हैं मुझे लगता है यह जो अनुफ़ती आगे जाकर आप जो देश के कोई चीप सेक्रेटरी बनेंगे, कोई क्या अफिसर बनेंगे, देश को आगे लेने के लिए बहुत सारे स्कीमें बनाएंगे, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स बनाएंगे, मुझे लगता है और काम में आएगा. आज मैं खुश हूँ केवल आपको एक किताब के अंदर सिमीद नहीं किया गया, मैं डारेक्टर महदोई को धन्यबाद देना चाहती हूँ, कि भारत के धरवर केवल मानो बिकास में नहीं है, मानो बिकास से जुड़ी बहुत सारे चीजे हैं, पहाट, परवत, पेड़े, पोधे, पशु, पच्छी, खेल, कूद, नाच, संगीत, कितने चीजे हैं, संस्कृती, परंपरा, एस उप चीजे, हम देश को बनाएंगे, तो एस उप चीजों के प्रति हम ध्यान नहीं देंगे, तो देश का ये विकास ओधूरा रह जाएग इसलिए इसके प्रति ध्यान देने के लिए स्वास्थ, क्यूंकि आप ही स्वास्थ नहीं होंगे, तो देश को कैसे स्वास्थ बनाएंगे, इसलिए आपको फिटनेस का, योग का भी प्रसिख्यन दिया गया है आपको जो बहुत सरे मंत्रों सिखा गया है, उसी को मुझे लगतारी जीवन का ये मुड मंत्रों बनाएंगे और अपने जीवन में, अपने कार्यक्यत्रों में उसका आपका धे होगा मुझे लगता है, इसी तरह के प्रसिख्यों दिया जाएगा तो देश का भविश्यों जो भारत के प्रधान मुंत्री जो सपने देखते हैं, 2047 में ये एक महान देश, महान राष्ट्र, इस सबसे उपर राष्ट्र, सबसे बड़ा राष्ट्र बना, मुझे लगता है, जोरूर बने इसी के साथी, अब लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ, धन्यवाद, जो हिंद जोई हाँ धन्यवाद माने लिए राष्पती में हो गया